Friends, welcome back to my YouTube channel Sonal Deepak की दुनिया में आप सबका स्वागत है। सो फ्रेंड्स, अभी है ठंडी का मौसम और ठंडी के मौसम में ब्रेकफास्ट में आलू के पराठे तो मज़ा ही आता है खाने में। सो फ्रेंड्स, मैं बहुत टाइप के आलू के पराठे बनाती हूँ, बट ये वाली रेसिपी थोड़ी डिफरेंट है, तो मैं सोचा कि ये रेसिपी भी आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो चलते हैं किचन में और बनाते हैं आलू का पराठा। और फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। सब्सक्राइब बटन के बगल में बेल आइकन बटन है, तो प्लीज़ इसे ऑल कर देना ताकि मेरी कोई भी वीडियो आए तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन जाए। सो फ्रेंड्स, चलते हैं किचन में और बनाते हैं आलू का पराठा।
सो फ्रेंड्स, आलू का पराठा बनाने के लिए हम पहले आटा को गूंद लेते हैं। तो मैं आटा गूंद रही हूँ। मैंने हाफ kg आटा लिया, गेहूँ का आटा लिया, तो मैं उसे अच्छे से गूंद लेती हूँ। बड़े बर्तन में मैं अच्छे से गूंद लेती हूँ ताकि हमारा आलू का पराठा अच्छा बने। हमारा आटा गूंद के रेडी हो चुका है। आप देख सकते हो, इसे आप छू के भी गोल करके देखोगे तो ये रेडी हो चुका है। अब हम मसाले के प्रिपरेशन कर लेते हैं। उसमें हमने हरा वाला लहसुन लिया है, थोड़ा सा कोरिएंडर लीव्स लिया, धनिया की पत्ती और मैंने थोड़ा सा मिर्ची लिया। तो फ्रेंड्स, अब इसे हम जार में ले लेते हैं। हम इसे टुकड़े डाल देते हैं, टुकड़े टुकड़े करके चिलीज़ को। और इसे हम मोटा नहीं पीसेंगे, इसे बस दरदरा पीसेंगे। तो मैंने जितने भी आप तीखा पसंद है तो तीखा ले सकते हो, लेकिन ये थोड़ा तीखा ही रह चलेगा क्योंकि आटे में भरना है तो तीखा रहेगा तो अच्छा लगेगा। सो फ्रेंड, मैंने 8 से 9 मिर्ची लिया, मैं इसे डाल लेती हूँ। अब मैं जो लहसुन हमने लिया था, आप नॉर्मल लहसुन भी ले सकते हो, लहसुन की कलियाँ भी ले सकते हो, बट मेरे पास लहसुन था, पत्ती वाली थी, तो मैंने वही ले लिया। ये टेस्ट को थोड़ा सा बढ़ा देता है, आलू के पराठे की टेस्ट को बढ़ा देता है। तो आप देख सकते हो हमने मसाले में सिर्फ इतना ही लिया है, आप भी बस इतना ही लेना। अब हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं। मैंने थोड़ी सी धनिया पत्ती जो मैंने धो कर रखी थी, मैं उसे भी अभी ही डाल लेती हूँ, इसे कट करके नहीं डालूँगी, इसे भी थोड़ा सा दरदरा पीस लूँगी। सो फ्रेंड, पीसने का मतलब बस एक बार आप ग्राइंड करना। सो ये देखो, मैंने ढक्कन को बंद कर दिया और ये देखिए आप, मैंने दरदरा पीसा है, आप छू कर देख सकते हो, एकदम ना पतला है और बहुत ज़्यादा मोटा है, मतलब सब कुछ अच्छे से मिक्स हो चुका है। सो फ्रेंड्स, मैंने आलू को बॉईल कर लिया। मैंने हाफ kg आलू लिया है। अब मैंने 6-7 लोगों के लिए बनाया है। मैंने हाफ kg आलू, अगर आप ज़्यादा लोगों के लिए बनाते हो तो ज़्यादा लेना। मैंने कढ़ाई गर्म कर लेती हूँ, उसमें मैं ऑयल डाल लेती हूँ। मैंने मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया है, आप रिफाइन चाहो तो आप रिफाइन भी यूज़ कर लो। अगर आपके पास मस्टर्ड ऑयल है तो मस्टर्ड ऑयल ही यूज़ करना। सो फ्रेंड्स, अभी मेरा तेल गर्म हो रहा है। जब तक ये गर्म ना हो जाए तब तक हम इसमें कुछ नहीं डालेंगे। सो फ्रेंड, हम इसमें थोड़ी सी कड़ी पत्ती डाल देते हैं।
अगर आप चाहो तो ही डालो, अगर नहीं है आपके पास तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप मत डालो। सो कड़ी पत्ती का हो गया। ये देखिए हमने aloo को बॉईल करके रखा था और इसे अच्छे से मैश कर लिया। आप देख सकते हो कितना अच्छा से मैश हो चुका है। अब मैं इसमें जो मसाले हमने दरदरा पीस कर रखा था वो हम इसमें डाल देते हैं। तेल में हमने डाल दिया। अब इसमें थोड़ा सा अच्छे से ये भुन जाए। सो फ्रेंड, जितने भी मसाले थे हमने उसे अच्छे से डाल दिया। फ्लेम को फ्रेंड्स स्लो कर देना ताकि वो मसाले चिपक ना जाए। ऐसे जब भी आप कढ़ाई गर्म हो जाए ना तभी आप तेल डालो, नहीं तो कुछ भी आप उसमें डालोगे ना तो वो चिपक जाएगा। सो फ्रेंड्स, मैंने सारे मसाले डाल लिए। अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। पहले हमारा तेल गर्म हो चुका था, अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। सो फ्रेंड्स, हमने मटर, मैं इसमें थोड़ा सा मटर भी ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास मटर नहीं है तो आप मत डालो, लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ क्योंकि अभी मटर का सीज़न भी है और अच्छा लगता है। ये आलू पराठे के टेस्ट को बढ़ा देता है। और ये ताज़े मटर है तो आप ये मत सोचना कि ये खड़े मटर है तो हमारा aloo का paratha फट जाएगा या फिर अच्छा नहीं बनेगा, लेकिन एकदम ताज़े मटर है। आप थोड़ा सा इसे चलाओगे, इसे भूनोगे ना तो ये अपने आप नरम हो जाएंगे। आप इसे हाथों से, नरम हाथों से दबाओगे ना तो ये अच्छे से दब जाएंगे। इसलिए मैंने थोड़ा सा मटर लिया। ये आपके आलू पराठे के टेस्ट को एकदम से बढ़ा देगा। सो फ्रेंड्स, आपके पास अगर मटर है तो यूज़ कर लीजिए, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं है आपके पास तो थोड़ा सा ही। अब मैं इसमें टर्मरिक पाउडर डाल देती हूँ। बस 1 टीस्पून मैंने डाला है, ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है। सो फ्रेंड, हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सब हमने सारे मसाले डाल लिए हैं। हमने इसमें लहसुन, धनिया, मिर्ची डाल लिया। सो फ्रेंड, हम इसमें aloo को डाल लेते हैं। हमने जो aloo को मैश करके रखा था, अब हम मसाले में इसे अच्छे से डाल लेते हैं और इसे अच्छे से मैश करके डालेंगे, ताकि क्योंकि बड़े बड़े aloo के जो टुकड़े रह जाते हैं ना वो aloo का paratha बनाने में फट जाते हैं, इसलिए आप इसे अच्छे से मैश करते हैं। अगर आपके पास aloo मैशर है तो आप उसका यूज़ कर ले, नहीं तो फिर हाथों से ही कर दे, लेकिन अच्छे से मैश करके ही डालें, नहीं तो आपके आलू पराठे अच्छे से नहीं बनेंगे। अब हम इसमें नमक डाल देते हैं। हम नमक स्वाद अनुसार डालेंगे। आप जितनी aloo ले रहे हो आप उतनी ही क्वांटिटी में अच्छे से देखकर स्वाद अनुसार ही नमक डालें। मैंने 1 से 1.5 टेबल स्पून डाला है नमक, क्योंकि मैंने ½ kg aloo लिया था। सो फ्रेंड्स, हम इसमें अच्छे से सब मिक्स कर देते हैं। सो फ्रेंड्स, हम इसे ऐसे अच्छे से चला लेते हैं। आप देख सकते हो कितना अच्छा से ये मिल चुका है, मतलब aloo, मटर और सारे मसाले एक दूसरे के साथ कितने अच्छे से मिल गए। और आप देखोगे कि मटर हमारा इस कैसे अच्छे से नरम हो चुका है और वो दब चुका है। सो फ्रेंड्स, ये पराठे में बिल्कुल फटेंगे नहीं आप इसे डालोगे तो।
तो फ्रेंड्स, हमारा aloo भुन के रेडी हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। आप देख सकते हो इसका कलर कितना अच्छा आया और देखने में कितना टेस्टी लग रहा है। तो हम इसे निकाल लेते हैं एक थाली में और कढ़ाई से हम निकाल लेते हैं ताकि हम अच्छे से इसे पराठे में भर सकें। और थोड़ा सा ठंडा हो जाए उसके बाद ही हम भरेंगे, क्योंकि अभी ये aloo गर्म है। फ्रेंड, हमारा aloo गर्म ठंडा हो गया और अब हम इसे एक आटे का लोई बना लेते हैं। और इस तरह से आप करके उस बीच से गड्ढे बनाकर, बड़ा सा आप लोई लेना और बीच से गड्ढे बनाकर और हाथ से कर इसे पतला कर लेना ऊपर में। और आपको जितना भी aloo डालना होगा स्टफिंग के लिए आप उतना aloo ले लें। सो फ्रेंड्स, मैंने aloo में इसे भर दिया, आटे में मैंने भर दिया और इसे गोल गोल करके आप इसे छोटा भी बना सकते हो, बड़ा भी बना सकते हो। तो मैंने थोड़ा सा बड़ा लिया और आप देख सकते हो कि मैंने कितना अच्छा से इसे गोल किया ताकि ये अंदर से निकले नहीं। अब हम इसे रोल करेंगे और ये बिल्कुल नहीं फटेगा, आप टेंशन ना लें, ये बिल्कुल नहीं फटेगा। आप लेकिन एकदम हल्के हाथों से इसे बेलन से गोल गोल करके घुमा दीजिए। आप देख सकते हो एक भी मटर निकला नहीं है, क्योंकि ये मटर थोड़े नरम हो चुके हैं इसलिए ये निकला नहीं है। और स्टफिंग के लिए ऐसे अगर aloo भरोगे वो बहुत टेस्टी लगेगा। इसे आप किसी चीज़ के साथ खाओ, बहुत अच्छा लगेगा। सो फ्रेंड, ट्राई करना। अब हमारा बन के रेडी हो चुका है। अब हम इसे तवे पे डाल देते हैं। हमारा एक मैंने बना लिया, उतने सारे बना लिए। फिर मैं आपको दिखाती हूँ इसे कैसे सेकना है। आप इस या तो रिफाइन ऑयल में बना सकते हो या फिर आप बटर से भी बना सकते हो, बट मैं बटर यूज़ नहीं कर रही हूँ। और आप चाहो तो मक्खन भी लगा सकते हो, बट मैं रिफाइन ऑयल लगा रही हूँ, तो आप वही लगाना, तो पराठे आपके अच्छे और फूले फूले बनेंगे। सो फ्रेंड्स, पहले हम इसे सेंक लेते हैं, नीचे से सिक जाए उसके बाद ही आप पलट लें। देखिए फ्रेंड, हमारा सिक चुका है। अब हम इसे पलट दिए। अब हम इसमें ऑयल लगा लेते हैं। हम इसमें किनारे किनारे से चारों तरफ घुमा घुमा कर ऑयल लगा लेते हैं ताकि अच्छे से पूरे पराठे में अच्छे से मिल जाए। अब हम इसे पलट लेते हैं और सेम दूसरे साइड में भी हम अच्छे से ऑयल को स्प्रेड कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको कम ऑयल वाला बनाना है थोड़ा कम ले, लेकिन aloo का paratha है तो थोड़ा सा ऑयल तो चलता है फ्रेंड, इसलिए आप अच्छे से बनाएं और खाएं। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये अच्छा लगेगा। मेरी रेसिपी से आप एक बार बना के देखना, ये बहुत टेस्टी लगता है। मतलब आप एक बार खाओगे तो हमेशा इसी रेसिपी से बनाओगे। सो फ्रेंड्स, हमारा ये paratha सिक रहा है और आप देख सकते हो ये कैसे अंदर से फूल रहा है। अब ये देखो सिक चुका है, एक तरफ ये सिक चुका है। अगर थोड़ा सा आपको देखने में ही लग रहा होगा कि ये ऊपर से सिक चुका है, तो आप उसे देखकर उलट पलट के इसे किनारे किनारे का थोड़ा सा दबाते रहें, ताकि क्योंकि किनारे में थोड़ा सा आटा मोटा रहता है। तो आप देखो हमारा paratha बनके रेडी हो चुका है। सो ऐसे ही आप सारे पराठे बना सकते हैं।
A few minutes later.
Friends, मेरा aloo ka paratha बन के रेडी हो चुका है। आप देख सकते हो कि मैंने अपनी ब्रेकफास्ट में दही लिया, टोमेटो केचप, क्योंकि aloo ka paratha दही के साथ बहुत टेस्टी लगता है। और आप देख रहे हो कितना अच्छा paratha बना है, मतलब ये दो परत से ऐसे खुल रहा है तो और बीच में aloo है, तो समझो कि ये बहुत ही अच्छा बना है आपका paratha. तो आप जब भी बनाए ना तो ऐसे करके देख लें कि आपका paratha कैसा बन रहा है। तो ये दही के साथ भी खाया जाता है, केचप के साथ भी, और कोई कोई इसे हरी धनिया चटनी के साथ खाते हैं। तो अगर आपको हरी धनिया चटनी के साथ खानी है तो ऊपर सजेशन में मेरी पिछली वीडियो का लिंक दिया हुआ है, तो आप वहाँ पे जाके देखना, वहाँ पे मैंने हरी धनिया की चटनी बनाई है। सो फ्रेंड्स, आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और मुझे अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो मुझे लाइक भी करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।